नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel electrical Bhandari में। तो polytechnic एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए हम top five twenty five MCQs chemistry के लाए हैं, जो आपके Uttarakhand_Board of Technical Education, Bihar और सभी polytechnic entrance exam के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आपके विगत दस वर्षों के पॉलिटेक्निक एंट्रेंस में आए हुए क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका देखिए क्या है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान किग्रा में है। तो किग्रा में कितना होता है आपका इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, आपको पता होगा आई थिंक नाइन पॉइंट वन टेन की पावर माइनस के थर्टी वन किलोग्राम। ठीक है, ये आपका इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है किग्रा में। अब देखिए न्यूट्रॉन की खोज किसने की, ये भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो एक आपका फॉर्मूला याद रखना है, ईट पर, ठीक है, नाच। ईट पर नाच का मतलब देखिए क्या होता है, मैं बताता हूँ आपको। ई से इलेक्ट्रॉन, टे से क्या हो गया थॉमसन। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की, थॉमसन ने। पैसे होता है आपका प्रोटॉन, रे से क्या हो गया रदरफोर्ड। तो प्रोटॉन की खोज किसने की आपका, रदरफोर्ड ने। ने से न्यूट्रॉन और चे से चैडविक, यानी कि जेम्स चैडविक। न्यूट्रॉन की खोज किसने की आपका, जेम्स चैडविक। तो आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ईट पर नाच। इलेक्ट्रॉन की खोज थॉमसन ने, पैसे प्रोटॉन की खोज रदरफोर्ड ने, न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने। ठीक है, तो ईट पर नाच से क्या हो गया आपका, जेम्स चैडविक ने क्या की आपकी न्यूट्रॉन की खोज की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। इसमें लिखा है देखिए सोडियम के नाभिक में न्यूट्रॉन है। ठीक है, तो सोडियम के नाभिक में न्यूट्रॉन कैसे निकालेंगे, एन इक्वल टू कैसे निकाल लेंगे आपका, देखिए आपका परमाणु भार कितना होता है, यहाँ लिखना है आपको परमाणु भार। ठीक है, सोडियम का परमाणु भार आपको याद होना चाहिए, ये होता है ट्वेंटी थ्री। ठीक है, परमाणु भार में से माइनस करते हैं हम आपका परमाणु क्रमांक। अब परमाणु क्रमांक कितना होता है आपका सोडियम का, वो होता है इलेवन, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री में से इलेवन गए तो ट्वेल्व। ठीक है, न्यूट्रॉन कितने हो गए आपके ट्वेल्व। तो परमाणु भार में से हमने क्या घटाया, परमाणु क्रमांक, उससे क्या आया हमारा न्यूट्रॉन निकल के। ठीक है, तो न्यूट्रॉनों की संख्या क्या हो गई आपकी बारह। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए इसमें लिखा है आपका फोर्टीन एक्स थर्टी टू में से क्या एक अल्फा कण हमने उत्सर्जित करा, तो वाई विघटन में वाई में न्यूट्रॉन की संख्या बताइए। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए ध्यान से देखना। तो इसमें अब बताना हमें न्यूट्रॉन की संख्या। सबसे पहले तो हमें अल्फा कण जब उत्सर्जित करेंगे हम इसमें से, देखिए फोर्टीन एक्स थर्टी टू में से जब हम अल्फा कण का मतलब होता है हमारा टू, ठीक है, परमाणु में से आपका दो की कमी और आपका ऊपर परमाणु भार में है चार की कमी करते हैं, ठीक है। तो अब वाई क्या आ गया हमारा, देखिए नीचे तो आपका दो की कमी कर देंगे इसमें, ठीक है, फोर्टीन है तो क्या हो जाएगा आपका ट्वेल्व। अब परमाणु भार में कितनी कमी करेंगे, चार की, ठीक है, तो चार की कमी करेंगे कितना आएगा आपका ट्वेंटी एट। और अभी मैंने बताया आपको न्यूट्रॉन कैसे निकालते हैं, आपका परमाणु भार में से घटाते हैं आपका परमाणु क्रमांक। तो हम कैसे निकाल लेंगे, क्योंकि इसमें न्यूट्रॉन की संख्या बतानी है, तो ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो आपको समझ में आएगा, ट्वेंटी में से ट्वेल्व घटाएंगे तो कितना आएगा आपका, सिक्सटीन आएगा आपका लगभग, ठीक है, सिक्सटीन आ गया। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए में क्या होगा आपका, न्यूट्रॉनों की संख्या सिक्सटीन। तो आई होप आपको अच्छे समझ में आया होगा। अल्फा कण उत्सर्जित करना है पहले, फिर उसमें से क्या हमें क्या करना है, जो नया वाई आया आपका, नया कंपाउंड बना, तो उसमें से आपका न्यूट्रॉन की संख्या निकालनी थी, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ये भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देखिए इसमें क्या लिखा है आपका, इसमें लिखा आपका फलों को पकाने के लिए डैश का प्रयोग किया जाता है। तो ये बहुत बार रिपीट हो चुका है क्वेश्चन आपका। तो डैश का मतलब क्या, एथिलीन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, एथिलीन का यूज़ करते हैं हम आपका फलों को पकाने के लिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्स, क्षारीय विलयन का पीएच मान होता है। तो आपको देखिए पता होना चाहिए, सात से कम जिसका पीएच मान होगा वो अम्लीय, जिसका सात से ज़्यादा होगा वो क्षारीय होगा विलयन, ठीक है। ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सात से ज़्यादा वाला क्षारीय, सात से कम वाला अम्लीय और सात वाला न्यूट्रल होगा, ठीक है। तो ऑप्शन देखिए इनने पूछा है क्षारीय, क्षारीय क्या होगा, सात से अधिक वाला, ठीक है। तो ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें पूछा आपका सॉफेनिफिकेशन एक प्रक्रिया है, तो नाम से पता चल रहा है ये एक साबुन बनाने की प्रक्रिया है, ठीक है। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर एट में, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। देखिए अल्कोहल श्रेणी का क्रियात्मक समूह है, तो आपने पढ़ा ही होगा C two H five O H, C three H five O H. तो ये क्या होता है, ओ एच किसका होता है, अल्कोहल श्रेणी का क्रियात्मक समूह होता है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। देखिए इसमें लिखा है रेडियो एक्टिव विघटन में नाभिक एक बार में उत्सर्जित करता है। तो क्या उत्सर्जित करता है, अल्फा किरण, बीटा किरण और गामा उत्सर्जन, ठीक है। तो क्या करता है देखिए, अल्फा क्या करेगा आपका किरण, बीटा किरण और गामा उत्सर्जन। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन पे चलते हैं हम। सिलिकॉन है, सिलिकॉन क्या है आपका, एक अर्धचालक है, आपने पढ़ा होगा जर्मेनियम सिलिकॉन। ये क्या होती है, प्योर अर्धचालक होती हैं। चालक का पता ही होगा आपको, ठीक है। कुचालक का मतलब भी पता होगा, इंसुलेटर, जिसमें से करंट फ्लो नहीं हो सकता, ठीक है। सिलिकॉन अर्धचालक यानी कि हल्का फुल्का करंट फ्लो हो सकता है इसमें से, ठीक है। ऐसे ही जर्मेनियम होता है। नेक्स्ट चलते हैं, देखिए आपका ग्यारह पे परमाणु का नाभिक बना होता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए ये आप मान लिया आपका परमाणु का नाभिक है, ठीक है, ये तो ये बना होगा आपका न्यूक्लियॉन्स यानी कि प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन से। इसके बाहरी कक्षा में क्या होता है, आपके इलेक्ट्रॉन घूम रहे होते हैं, ठीक है। तो क्या क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, जिसे न्यूक्लियॉन्स कहते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कृत्रिम गोल्ड होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कृत्रिम गोल्ड क्या होता है आपका, देखिए एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज, ठीक है, एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज को हम क्या कहते हैं, कृत्रिम गोल्ड कहते हैं, क्योंकि देखिए गोल्डन पीले रंग के होने के कारण हम इसे कृत्रिम गोल्ड कहते हैं। जो एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज होता है ये गोल्डन पीले रंग के होने के कारण इसे हम क्या कहते हैं, कृत्रिम गोल्ड कहते हैं, जिसमें कि आपका कॉपर की मात्रा देखिए नाइन्टी परसेंट होती है, ठीक है, ये भी याद रख लेंगे। एल्यूमिनियम की मात्रा कितनी होती है आपकी, टेन परसेंट होती है। तो ये बन गया आपका एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज यानी कि कृत्रिम गोल्ड। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपका ओजोन है ऑक्सीजन का। भैया ओजोन क्या है, अपर रूप है ऑक्सीजन का, आपने पढ़ा भी होगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है आपका डायनामाइट का आविष्कार किसने किया है, तो ये आपका अल्फ्रेड नोबेल ने किया, तो पता होगा आपने को, ठीक है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इसमें लिखा है देखिए आपका एक प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन को एक दूसरे के समीप लाने पर उनकी स्थिति ऊर्जा, तो जब हम प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन को नज़दीक लाते हैं तो उनकी स्थिति ऊर्जा क्या होती है आपका, घट जाती है, ठीक है, क्योंकि घट जाती है, ठीक है, ये ध्यान रखना। स्थिति ऊर्जा क्या होगी, घटेगी, एक पे नेगेटिव एक पे पॉजिटिव चार्ज, तो क्या होगा, घटेगी स्थिति ऊर्जा। तो ऑप्शन बी देखिए आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये भी आपको समझ में आया होगा। अब काफ़ी इंपॉर्टेंट आ गया आपका क्वेश्चन, दिया सलाई उद्योग में उपयोग होता है। दिया सलाई का मतलब माचिस के उद्योग में उपयोग होता है। इसे हम क्या कहते हैं आपका, देखिए ऑप्शन पढ़ लीजिए, इसे कहते हैं आपका स्टार्टिंग में दिया हुआ आपका सोरा, ठीक है, तो ये होता आपका पोटेशियम नाइट्रेट, ठीक है। ऑप्शन ए क्या हो गया आपका, सोरा, राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह, इसमें धातुओं में चमक होती है, तो धातुओं में काय की चमक, सॉरी धातुओं में चमक होती है, तो किस कारण से धातुओं में चमक होती है? ऑप्शन ए देखिए मुक्त इलेक्ट्रॉन के कारण, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स आपके काफ़ी मात्रा में अवेलेबल होते हैं, ठीक है, होते हैं उसमें, तो इसलिए इसमें धातुओं में क्या होती है, चमक होती है। चमक का कारण आपका फ्री इलेक्ट्रॉन्स होता है। क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है आपका एक उत्प्रेरक किसी रासायनिक क्रिया की गति को बढ़ा नहीं सकता, ये तो गलत हो जाएगा आपका। रासायनिक क्रिया की गति को कम कर देता है, ये भी कुछ कुछ सही कुछ कुछ गलत है, ठीक है। ऑप्शन बी भी गलत, लेकिन ऑप्शन सी पढ़ते हैं। एक उत्प्रेरक क्या है आपका, रासायनिक क्रिया की गति को बढ़ा भी सकता है और घटा भी सकता है, ये एकदम करेक्ट फिट बैठ रहा है इसका आंसर, ठीक है। तो ऑप्शन सी देखिए एकदम राइट आंसर हो जाएगा। रासायनिक क्रिया को जो घटा बढ़ा सकता है उसे हम क्या कहते हैं, उत्प्रेरक कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपका देखिए क्या लिखा है, क्लोरोफॉर्म है। क्लोरोफॉर्म क्या होता है आपका, एक बेहोशी की दवाई के काम आता है, ठीक है। ना तो ये एंटीबायोटिक है, ना ये एंटीसेप्टिक है, ना ये सल्फर ड्रग्स है, तो ये क्या बचा आपका, निश्चेतक, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी। देखिए इसमें लिखा आपका, नगर में पीने के जल को शुद्ध करने के लिए कौन सा कीटनाशक का प्रयोग किया जाता है? तो आप सबको पता ही होगा काय का, ब्लीचिंग पाउडर, यानी कि हम क्या व्यंजक चूर्ण या आपका क्लोरीन। आपने काफ़ी बार सुना होगा पानी में क्या कहते हैं हम, सफ़ेद सफ़ेद जब आता है क्या मिला हुआ आ रहा है इसमें, या तो क्लोरीन मिला होगा या इसमें ब्लीचिंग पाउडर यानी कि व्यंजक चूर्ण मिला होगा, इसलिए जल को क्या होगा करते हैं हम, शुद्धतम करते हैं, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे, ये भी काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये एक्सेप्शन केस है, यानी कि अपवाद केस है। क्रोमियम का परमाणु क्रमांक चौबीस है, ये एक्सेप्शन केस है, ठीक है। आप इसका देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ऐसे नहीं लिख सकते, टू एट कभी भी फोर्टीन नहीं हो सकता, क्योंकि ये एक्सेप्शन केस है, एक इलेक्ट्रॉन ये नेक्स्ट कक्षा को दे देता है। तो इसका जो सही बैठता है वो आपको ध्यान रखना है, एक्सेप्शन केस कर लेना याद, ठीक है। एक उनतीस होता है शायद, ये देख लेना आप, इनमें से एक आधा टकरा जाएगा आपके पेपर में, ठीक है। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक्स विन्यास लिखेंगे हम ऐसे, टू आठ, नेक्स्ट कक्षा में फोर्टीन नहीं होंगे, वो होंगे थर्टीन, ठीक है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा आपका देखिए निम्नलिखित में से इनों में से किसका कैलोरी मान अधिक है, तो ट्वेंटी टू में से बताना है तो किसका कैलोरी मान अधिक है। अब देखिए लकड़ी का होता है आपका लगभग सत्रह किलो पर किलो जूल पर ग्राम, एलपीजी का भी लगभग आपके पचास किलोग्राम क्या होता है आपका किलोग्राम, सॉरी किलो जूल पर ग्राम, ठीक है। यहाँ भी किलो जूल पर ग्राम होगा, ठीक है, लकड़ी का। और आपका कोयले का हो जाएगा लगभग आपका तीस के आसपास, लकड़ी का दुगने के आसपास होगा, दुगने से थोड़ा कम, ठीक है, किलो जूल पर ग्राम। लेकिन जो हाइड्रोजन गैस है इसका लगभग आपका आएगा डेढ़ सौ किलो जूल पर ग्राम के आसपास, ठीक है, कैलोरी मान। तो हाइड्रोजन गैस का क्या होगा, सबसे अधिक होगा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। एलपीजी का मुख्य घटक बताना है आपको क्या होता है, तो एलपीजी का आपको पता ही होगा, मुख्य घटक होता है आपका ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 24 की तरफ। इसमें लिखा वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की शक्ति को बढ़ा देते हैं। तो सबसे पहले मैं एक बात बताता हूँ, वे पदार्थ जो उत्प्रेरक की शक्ति को बढ़ाते हैं उसे हम उत्प्रेरक वर्धक कहते हैं, ठीक है। और जो उत्प्रेरक की शक्ति को घटाते हैं उसे हम उत्प्रेरक विष कहेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना आपको। जो घटा रहे हैं विष, जो बढ़ा रहे हैं उत्प्रेरक वर्धक। तो इनने पूछा है बढ़ा दे भैया, तो वो क्या होगा आपका, उत्प्रेरक वर्धक होगा। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगर कहता घटा दे उत्प्रेरक की शक्ति को तो वो होता उत्प्रेरक विष, ठीक है। तो इस प्रकार क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी क्या हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। Question number next and last आपका देखिए क्या है, आपका स्क्रीन पे दिया हुआ है हाइड्रोजन बम बनाने का सिद्धांत। तो ये आप सबको पता होगा क्या होता है, नाभिकीय संलयन, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका नाभिकीय संलयन। तो एक दो मैंने एक्स्ट्रा क्वेश्चन और लिए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट लग रहे थे मुझे। अब इसमें से आपको पता होना चाहिए कौन सी प्रतिस्थापन क्रिया होती है, ठीक है। तो प्रतिस्थापन क्रिया क्या होती है, जो जैसे सी यू एस ओ फोर है, जो सी यू को अलग कर दे, ठीक है, सी यू अलग हो जाए, एस ओ फोर अलग हो जाए, एक दूसरे को मिलाने पे क्या हो जाए आपका कंपाउंड को, ये एक दूसरे को प्रतिस्थापित कर दे, ठीक है, इक्वेशन। तो हमें तो ऑप्शन ए में ही दिख रहा है कि सी यू अलग हो गया, ठीक है, इसका मूलक, और ये F E S O four में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो यही आपका प्रतिस्थापन अभिक्रिया है, बाकी में ऐसा कुछ नहीं हो रहा, कोई किसी को प्रतिस्थापित नहीं कर रहा, ठीक है। यहाँ ये सब मिल रहे हैं आपस में, N H four C L S C L बन गया, लेकिन ये देखिए C U S O four क्या हो गया आपका, सी यू अलग हो गया इसका मूलक, F E S O four अलग एक वो बन गया, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ए ई क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की तरफ। अब इसमें लिखा है आपका 27, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। इसमें लिखा है जल की कठोरता का मापन किसके पदों में किया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है सी ए सी ओ थ्री के पदों में किया जाता है, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट, जिसे हम क्या कहते हैं आपका कैल्शियम कार्बोनेट कहते हैं, क्योंकि इसका देखिए जो अणुभार होता है वो लगभग 100 होता है, ठीक है। तो इसलिए हम इससे ही करते हैं, अणुभार भी क्या होता है इसका 100 होता है, ठीक है। तो आंसर क्या होता है, सटीक आता है, इससे ज्ञात करते हैं जब। तो आपको याद रखना है सी ए सी ओ थ्री जल की कठोरता का मापन करते हैं, ठीक है। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और ये आपके आने वाले polytechnic entrance exam Uttarakhand, Bihar, Jharkhand सभी polytechnic entrance एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये इसी इसी पर्पज़ से बनाई है कि बच्चों को पता चले कि किस तरीके का आपका पॉलिटेक्निक में पेपर आता है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। Thank you.